शिवसेना उबाठा के नेता अभिषेक घोषालकर की हत्या पर बोलते हुए कांग्रेस नेता और राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता विजय वडेट्टीवार ने कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति खराब हो गई है। सत्तारूढ़ दल के समर्थन के कारण अपराधियों का साहस बढ़ गया है। अभिषेक घोसालकर की हत्या एक राजनीतिक हत्या है और इसमें शामिल लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए।
इस राज्य की कानून और सुव्यवस्था का पूरा धज्जियाँ उड़ चुकी है। किसी के हाथ में महाराष्ट्र कंट्रोल करने के लिए नहीं है। तीन सुपर पावर में काम करते वक्त आपस में बहुत बड़ा टकराव होते जा रहा है और इनके लोग भी नीचे स्तर पर एक में के खिलाफ में खड़े होते जा रहे हैं। एक दूसरे को ख़त्म करने के लिए करने का प्रयास इस राज्य में चल रहा है। घोसालकर के ऊपर जो हुआ था वो राजनीति से प्रेरित है, इसके पीछे राजनीति है। ये प्लानिंग करके उसका खून किया गया, वर्चस्व की लड़ाई है। घोसालकर एक लोकप्रिय वहाँ के नेता थे, पॉपुलर नेता थे और उनके ऊपर उनको ख़त्म करके कोई सत्ताधारी पार्टी की महिला हो या लेडीज हो, लेडीज हो या जेंट्स, ये कोई ना कोई तो है। इसका ये नेता वो पर पहले भी उन्हीं पार्टी में था, अभी पार्टी स्प्लिट होने के बाद में अब दूसरे पार्टी में गया है। ऐसे नेता को नाम निश्चित रूप से सामने आएगा और इसमें घोसालकर को ख़त्म करके खुद का वर्चस्व के लिए जो किया जा रहा है, ये महाराष्ट्र में आज बिहार और यूपी से भी बदतर स्थिति राज्य की कानून और व्यवस्था की हो चुकी है, इसका ये प्रमाण है। मैंने नाम नहीं लिया। इन्वेस्टिगेशन अगर उस दिशा में जाए तो इन्वेस्टिगेशन के इन्वेस्टिगेशन के बाद, ये इंक्वायरी के बाद और निष्पक्ष जांच होने के बाद मुझे विश्वास है कि ऐसे ही लोग सामने आएंगे जो राजनीति में है और राजनीति से प्रेरित ये खून हुआ है। नहीं, मुझे तो लगता है कि हर साल अगर ये आज पाँच हो गए हैं तो हर साल ग्यारह होंगे, फिर बाद में इक्कीस भारत रत्न हो गए, फिर एक हज़ार एक भारत रत्न हो गए, फिर दो हज़ार एक करेंगे। तो भारत रत्न का पुरस्कार देना है या उस भारत रत्न पुरस्कार का अपमान करना है या वो पद का महत्व गरिमा कम करना है, यही होते जा रहा है। भारत रत्न साल में एक बार एक को दिया जाता था, कभी तो दो दो तीन तीन साल में एक दिया जाता था, पाँच साल में एक बार भारत रत्न दिया जाता था, क्योंकि ये भारत रत्न ये सर्वोच्च पुरस्कार है जो समर्पण देश के लिए है करते हैं, जो समर्पित भाव से काम करते हैं, देश खड़ा करने के लिए आदमी को आदमी करके पहचान बनाने में जिनका योगदान रहा, उन ऐसे सर्वोच्च लोगों को ये पुरस्कार दिया जाता है। और मुझे लगता है कि आज पांच पुरस्कार देकर इस पद की गरिमा को ठेस पहुंचाने का काम और सम्मान को की सम्मान कम करने का काम आज भारतीय जनता पक्ष की सरकार से हो रहा है।